दोस्तों नमस्कार। आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं केमिस्ट्री की। बड़े दिनों से आपकी उम्मीद थी कि हम केमिस्ट्री पर वीडियो अपलोड करें और आपकी इसी उम्मीद पर हम लोगों को लगा कि खरा उतरना चाहिए, इसीलिए मैं आज आपके सामने लेकर आया हूँ केमिस्ट्री की एक क्लास जो आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्ध होगी लैब असिस्टेंट के लिए। दोस्तों लैब असिस्टेंट के इस क्लास वाला जो प्रोग्राम चल रहा है हमारा, हमने जो एक सीरीज़ चालू करी है बायोलॉजी के अंदर, अब हम इसका Lecture 1 प्रारंभ करने जा रहे हैं केमिस्ट्री का। इसी प्रकार फिजिक्स का भी Lecture 1 प्रारंभ होने वाला है बहुत ही जल्द और आपके सामने अपलोड भी होगा। आप लोगों की लगातार इस उम्मीद पर मुझे खरा उतरना अनिवार्य भी था, इसीलिए मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूं आज केमिस्ट्री का Lecture 1, यानी कि हमारा लेक्चर का पहला भाग, व्याख्यान प्रथम। और इसमें हम बात कर रहे हैं सभी रसायन विज्ञान का प्रारंभ उदय किस प्रकार से हुआ, भारत के लिए कहाँ पर एक बात आएगी कि महत्वपूर्ण बिंदु कौन-कौन से हैं और कौन से वैज्ञानिक किस प्रकार से हैं और साथ-साथ में किस प्रकार लंबाई चौड़ाई या उनके मापन और किस ज्योति की तीव्रता, यानी कि बहुत सारे ऐसे पॉइंट जिनमें से क्वेश्चन हूबहू पूछे भी जाते हैं और महत्वपूर्ण भी लगते हैं। तो बिना किसी समय को व्यर्थ किए हुए सीधे के सीधे हम चल रहे हैं रसायन विज्ञान पर। इस पे जा रहे हैं अपन आज के टॉपिक में रसायन विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री। रसायन विज्ञान। दोस्तों रसायन विज्ञान जो शब्द है, आखिरकार रसायन का अर्थ क्या हो गया? रसायन का अर्थ क्या हो गया? किसी न किसी पदार्थ के विषय में हमें क्या करना होगा, यहाँ पर अध्ययन करना होगा। पदार्थ के विषय में अध्ययन करना होगा और रसायन विज्ञान क्या है इसके बारे में भी जानना होगा। मैंने शब्द यहाँ पर उपयोग किया है पदार्थ। मैंने शब्द उपयोग क्या किया है? पदार्थ। तो पदार्थ क्या होता है? पदार्थ क्या होता है? पदार्थ क्या होता है? तो दोस्तों पदार्थ जो है वो एक प्रकार का द्रव्य है। पदार्थ जो है वो एक प्रकार का क्या है? द्रव्य है। और द्रव्य कितने प्रकार के होते हैं? तो द्रव्य मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। द्रव्य कितने प्रकार के होते हैं? तो द्रव्य मुख्यतः से तीन प्रकार के होते हैं, ठोस, द्रव और गैस। एक होता है ठोस, एक होता है द्रव और एक होता है हमारे पास में गैस। तो द्रव्य अलग है और द्रव अलग है, ये दिमाग में क्लियर कर लें। द्रव्य और द्रव सेम नहीं है, एक जैसे नहीं है, दोनों अलग-अलग चीजें हैं। तो द्रव्य अलग है और द्रव अलग है, ये हमारे दिमाग में क्लियर हो जाना चाहिए। साथ ही साथ में रसायन विज्ञान किसे कहते हैं, इस पर हम बात कर रहे थे। तो रसायन विज्ञान के ऊपर कहां पर प्रश्न बनने की संभावना है, सीधे चलते हैं आपको उसी पर लेकर। तो रसायन विज्ञान, तो आखिरकार, आखिरकार विज्ञान यानी कि अपन बात करी कि प्रकृति के क्रमबद्ध अध्ययन को अपन विज्ञान कहते हैं। अब विज्ञान के बारे में बात करने के बाद दिमाग में आता है कि साइंस के अंदर जो ये भाग है केमिस्ट्री का, रसायन विज्ञान क्या है, रसायन विज्ञान के बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। तो देखो एक डेफिनेशन आती है, विज्ञान की वह शाखा जिसमें पदार्थों के अवयवों, अवयव समझते हैं, कोई ना कोई कंपाउंड के बारे में बोल रहा है, अवयवों के मूल कण और भौतिक कणों, अणु, परमाणु और उनके रूपांतरणों का अध्ययन किया जाता है।
एटम के बारे में भी अगर स्टडी करनी है तो इसी में की जाएगी। अणुओं के बारे में स्टडी करनी है, परमाणुओं के बारे में स्टडी करनी है और उनका रूपांतरण। शब्द क्या है यहाँ पर? रूपांतरण। रूपांतरण मतलब क्या होना चाहिए? किसी भी चीज़ का चेंज होना। अगर इसके बारे में स्टडी की जाती है तो वो कौन सी होगी? वह विज्ञान की शाखा होगी और वह शाखा कौन सी होगी? केमिस्ट्री होगी या रसायन विज्ञान होगी। हालाँकि आप लोगों को ध्यान है, आप सभी लोग बायोलॉजी से और अपने मैथमेटिक्स से जुड़े हुए लोग हैं, तो आपको ये ध्यान है लैब असिस्टेंट को कि केमिस्ट्री के तीन भाग हैं हमारे पास में मोटे-मोटे, जिन्हें आप आगे जाकर बीएससी में कंप्लीट करते हैं। और बीएससी में आप पढ़ते हैं तो उसमें आपके पास में भौतिक रसायन करके आता है एक जीव, उसमें आता है अपने पास में कार्बनिक रसायन, एक आता है अकार्बनिक रसायन। तो यहाँ पर आती है बात आखिरकार एक डेफिनेशन की अगर अपन पूछें तो विज्ञान की वह शाखा जिसमें अवयवों के गुण है ना, मूल कणों, भौतिक कणों और अणु और परमाणु और उनके रूपांतरणों का अध्ययन किया जाता है, तो उसे अपन सब एक साथ मिलकर क्या बोलेंगे? रसायन विज्ञान नाम देंगे। क्या रसायन विज्ञान का संबंध भारत से रहा है? या हम जितनी भी विज्ञान पढ़ते हैं या रसायन विज्ञान पढ़ते हैं या केमिस्ट्री पढ़ते हैं, उनका संबंध केवल रूस से या फिर हम रोम से या ग्रीक लैंग्वेज से, लैटिन लैंग्वेज से रहा है? क्या भारत में भी इसका संबंध कभी रहा है? तो जी हाँ दोस्तों, भारत का संबंध रसायन विज्ञान से पुराना है। <clears throat> Bharat को विश्व का गुरु कहा गया है और ये आपको पता होना चाहिए, अगर विश्व का गुरु भारत है तो सारी खोज हमारे भारत में पहले हो चुकी थी और कहीं ना कहीं उसके बारे में बताई जा चुकी थी। जैसे कि आप लोगों को देखते हैं कि हम बात करते हैं भारत और रसायन विज्ञान के मध्य संबंध। भारत और रसायन विज्ञान जो हेडिंग है उसके अंदर हमारे पास में आता है नागार्जुन। नागार्जुन आपको पता है, ये भी एक वैज्ञानिक हैं पुराने हमारे पास में। वाग्भट है, गोविंदाचार्य हैं, है ना, और यशोधर हैं। यशोधर उसके बाद हमारे पास में रामचंद्र हैं और सोमदेव। ये सारे के सारे नाम रसायन विज्ञान से जुड़े हुए हैं, केमिस्ट्री से जुड़े हुए नाम हैं। आखिरकार एक चरक संहिता करके आती है। चरक संहिता एक औषधि विज्ञान का भाग है, इसीलिए इसको लिखने वाले चरक थे। सुश्रुत द्वारा सुश्रुत संहिता लिखी गई थी और ये क्या थी? ये शल्य चिकित्सा यानी कि ऑपरेशन विधि थी। ऐसा मेथड था जिसमें ऑपरेशन करके ये बताया जाता था। तो ये बेसिक भारत के संबंध में अगर देखा जाए केमिस्ट्री का रूप, है ना, बेसिक बिल्कुल शुरुआती दौर से मैं केमिस्ट्री पढ़ाना प्रारंभ कर रहा हूँ, शुरुआती दौर से। अब आपको थोड़ी ईजी लगेगी शुरू शुरू में, जैसे बायोलॉजी पहले ईजी लगी थी, है ना, वैसे ही ये वीडियो आपको बहुत ईजी लग सकता है, लेकिन बहुत बेसिक चीज़ें इसमें छुपी हुई है जिनमें से प्रश्न आने की संभावना है। अब वर्तमान में कौन-कौन से ऐसे वैज्ञानिक हैं जिनका डंका पूरे विश्व में बज रहा है और पूरे विश्व के लोग ये मानते हैं कि ये लोग विश्व के लिए एक then है भगवान की, है ना। तो उनमें कौन आएगा? वर्तमान के अंदर आते हैं प्रफुल्ल चंद्र राव। प्रफुल्ल चंद्र राव 1901 इनका काल लिखा हुआ है, इसको आप ध्यान दीजिए। अब हमको किससे लेना देना है? प्रफुल्ल चंद्र राव से। प्रोफेसर प्रफुल्ल चंद्र राव ही वो व्यक्ति हैं जिन्हें वर्तमान के यानी कि आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक यानी कि पितामह या फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा जा सकता है।
किसको कह रहे हैं अपन? वर्तमान रसायन विज्ञान का जनक किसे बोल रहे हैं? तो प्रफुल्ल चंद्र राय को, है ना। प्रफुल्ल चंद्र प्रफुल्ल चंद्र राव जो हैं वो आधुनिक रसायन विज्ञान के जनक हैं। इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई जो ज़्यादा पॉपुलर हुई है, उस पुस्तक की अपन बात कर रहे हैं। बाकी पुस्तकें तो और भी लिखी गई हैं इनके द्वारा। उनमें नाम आता है history of Hindu chemistry. History of Hindu chemistry. मैंने आपको पहले भी कहा है कि जितने भी पुराने ज़माने में या पुराने समय में इतिहास में जो भी लिखा गया है, पुराने जो बुक्स लिखी गई हैं, उनको पहले हिस्ट्री ही कहा जाता था, इतिहास ही कहा जाता था। तो इसको भी अपन क्या बोलेंगे? History of history of Hindu chemistry. प्रश्न आ सकता है हिस्ट्री ऑफ हिंदू केमिस्ट्री किसकी रचना है? तो प्रफुल्ल चंद्र राय। दूसरा प्रश्न आ सकता है आधुनिक भारत के रसायन वैज्ञानिक कौन है या पितामह कौन है? तो प्रफुल्ल चंद्र राय, है ना। शल्य चिकित्सा यानी कि ऑपरेशन के विषय में बताने वाला सबसे पहले कौन था? तो सुश्रुत संहिता और उस व्यक्ति का नाम सुश्रुत था, है ना। निम्न में से कौन से वैज्ञानिक आधुनिक नहीं है? तो इनमें से कोई भी नाम आ जाए, नागभट्ट है, नागार्जुन है, वामभट्ट है, है ना, गोविंदाचार्य है, यशोधर है, रामचंद्र और सोमदेव, ये सब के सब पुराने हैं और इनके बारे में बात आ सकती है। अब बात करते हैं हम आखिरकार नए कौन कौन से। प्रफुल्ल चंद्र राव तो चलो पितामह हो गए हैं, उनके बाद कौन है? एक आता है professor C N R Rao. क्या है professor C professor C N Rao, C N R Rao. उनके बाद आते हैं प्रोफेसर गोवर्धन मेहता। मेहता, कुछ किताबों में मेहरता भी लिखा हुआ है, तो गोवर्धन मेहता। ये दोनों ही व्यक्ति बेंगलोर के हैं, लेकिन राजस्थान से भारत के हैं, इसलिए हमको इनके बारे में स्टडी भी है। तीसरा व्यक्ति जो आ रहा है, यानी कि इस टॉपिक का चौथा व्यक्ति है रामचरण महरोत्रा। महरोत्रा, रामचरण महरोत्रा जो व्यक्ति हैं वो जयपुर के हैं। ध्यान देना, जयपुर राजस्थान से रिलेटेड शब्द है यहाँ पर, तो ये शब्द प्रश्न बनने की संभावना है। आखिरकार केमिस्ट्री को बेसिक लेवल से जाके पढ़ना है तो उसके बारे में हमें जानना होगा कि हमारे पास में द्रव या पदार्थ क्या होता है। द्रव या पदार्थ क्या होता है। सबसे पहले द्रव और पदार्थ में जाते हैं तो द्रव किसे बोलूंगा, द्रव्य किसे बोलूंगा। एक तो आता है द्रव, एक आता है द्रव्य। दोनों में पहले कह रहा हूं फर्क है, पहले थोड़ी देर पहले मैंने बात करी है। तो द्रव्य किसे बोलेंगे? जो स्थान घेरे, जहां पर भी उसे रखा जाए और थोड़ा स्थान घेर ले, उसे अपन क्या बोलेंगे? द्रव्य। क्या बोलेंगे उसको अपन? द्रव्य। प्लस उसके साथ में क्या हो, उसका कोई ना कोई मास या द्रव्यमान होना चाहिए। जिसका द्रव्यमान हो और जो स्थान घेरता हो उसे द्रव्य कहते हैं। जिसका द्रव्यमान हो और जो स्थान घेरता हो उसे द्रव्य कहते हैं। द्रव्य कितने प्रकार के होते हैं? द्रव्य दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है मिश्रित द्रव्य और दूसरा होता है शुद्ध पदार्थ या शुद्ध द्रव्य। मिश्रित द्रव्य दो प्रकार के होते हैं पुनः। मिश्रित का अर्थ होता है मिला हुआ, मिला हुआ। जब दो पदार्थ मिल जाते हैं तो उन्हें कहते हैं मिश्रित। और उसके भी दो भाग है, एक तो होता है समांगी और एक होता है विषमांगी।
विषमांगी, समांगी में आपको पता होगा समान अवस्था आ जाएगी और विषमांगी में क्या हो जाएगी, अवस्थाएँ समान नहीं होगी। फिर आती है हमारे पास में शुद्ध पदार्थ के बारे में बात करते हैं। दूसरा जो भाग है शुद्ध, शुद्ध पदार्थ में दो चीजें आती है, एक तो होता है तत्व और दूसरा होता है यौगिक। तत्व यौगिक बनाता है और यौगिक मिश्रण का निर्माण करेगा, और मिश्रण क्या है, द्रव्य है। मिश्रण क्या है, द्रव्य है। तो द्रव्य, मिश्रण, शुद्ध पदार्थ और समांगी और विषमांगी द्रव्य के भाग हैं, और शुद्ध पदार्थ जो है वो तत्व और यौगिक का भाग है। अब केमिस्ट्री के अंदर आखिरकार केमिस्ट्री का संबंध किस किस से है, केमिस्ट्री का जुड़ाव किससे है, लगाव किससे है, या केमिस्ट्री का भाग किससे जुड़ा हुआ है। पहली बात तो केमिस्ट्री और बायोलॉजी दोनों का ये कहा जा सकता है अच्छा संबंध है। क्यों? कि बायोलॉजी केमिस्ट्री के बिना नहीं है और केमिस्ट्री बायोलॉजी के बिना नहीं है। अगर इंसान ही नहीं होता तो केमिस्ट्री का क्या फ़ायदा, और अगर केमिस्ट्री नहीं होती तो इंसान का क्या फ़ायदा। क्योंकि हमारे अंदर बहने वाला रक्त एक रसायन है, हमारा दिमाग काम कर रहा है, ये एक रासायनिक प्रक्रिया है, और हम जो भोजन ग्रहण कर रहे हैं उसमें सोडियम है, ये एक रासायनिक है, पोटेशियम का भाग है वो एक रसायन है, विटामिन्स हैं वो एक रसायन है, हार्मोन है वो एक रसायन है, गुस्सा आ रहा है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन वो भी एक रसायन है। तो सारे के सारे रसायन हैं, तो कहीं ना कहीं जीव या जीव विज्ञान से इसका गहरा संबंध कहूँगा मैं कि संबंध है। दूसरी बात, इसका संबंध कृषि विज्ञान या कृषि से भी पूरा का पूरा है। कैसे है कृषि से, जरा सोचिए, अगर केमिस्ट्री नहीं होती तो क्या हम कीटनाशक यूज कर सकते हैं? नहीं। क्या हम कवकनाशी यूज कर सकते हैं? नहीं। और अगर ऐसा नहीं होता तो जीव उनको खा जाते और वो फसल नष्ट हो जाती। तो कहीं ना कहीं रसायन विज्ञान का, केमिस्ट्री का संबंध किससे है? कृषि से भी है। साथ साथ में इसका संबंध औद्योगिकी से है। औद्योगिकी से अर्थ क्या हुआ? औद्योगिकी से अर्थ ये हो गया, ये तो आपको पता भी है कि आपने धुएँ निकलते हुए देखे हैं, जितने केमिकल बन रहे हैं, आपके खाने के पदार्थ बन रहे हैं, कहीं पर अगर कोई तेल है उसको प्योर करने का काम किया जा रहा है, डबल रिफाइन ट्रिपल रिफाइन, सब जगह किसका उपयोग होगा? औद्योगिक क्षेत्र में केमिकल का उपयोग होगा। साबुन की टिकिया से लेकर खाने वाले ऑयल तक और गाड़ी में चलने वाले पेट्रोल से लेकर के हवाई जहाज के पेट्रोल तक की पूरी कहानी रसायन विज्ञान पर ही टिकी हुई है। तो ये चीज़ भी आपके दिमाग में क्लियर हो जानी चाहिए कि इसका संबंध औद्योगिक से है, कृषि से है और स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ है। स्वास्थ्य में केमिस्ट्री का पूरा यूज़ है। आप हल्का सा बीमार आपको महसूस होते हैं, बुखार आता है, एक मेडिसिन की एक गोली निकाल के आप खाएंगे, तो गोली निकालना और गोली खाना भी एक स्वास्थ्य का भाग है, और वो किसके अंदर आएगा? केमिस्ट्री के अंदर आएगा। उसी प्रकार से युद्ध में आजकल सबसे खतरनाक चीज़ बने हैं परमाणु हथियार, और वो परमाणु हथियार भी हमारे लिए कहीं ना कहीं डराने का काम कर रहे हैं लोगों को, और वो यही काम कर रहे हैं, वो रसायन विज्ञान से ही हम कर पा रहे हैं। तो ये है एक पूरी की पूरी केमिस्ट्री की क्लास का पहला सा वर्णन, जिनको हमें पूरा का पूरा पढ़ना है, किस तरह से केमिस्ट्री के आगे वाले भाग आएंगे उनको भी हमको देखना है। आखिरकार कितने तत्व हैं और कितने तत्व हैं और उन तत्वों के बारे में वर्णन भी करना है। आवर्त सारणी का वर्णन भी हमको करना है, किस प्रकार से ऊपर से नीचे जाने पर कौन बढ़ रहा है और कौन घट रहा है। हो सकता है आप में से बहुत लोग उनके बारे में पहले से जानते हैं और जानना भी चाहिए, लेकिन मैं एक एक पॉइंट को शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल व्याख्यान करने का कार्य करूंगा, ताकि आपको गहराई से उस चीज़ की समझ में आ सके और आपके लिए ये वीडियो अत्यंत उपयोगी सिद्ध हो सके। दोस्तों अब बात करते हैं आखिरकार कितनी मापन पद्धतियां हैं और कितने प्रकार की पद्धतियां हैं, है ना। वर्तमान में कितने मूल मात्रक हैं और उनका कहाँ उपयोग है और उनको कहाँ कहाँ से लिया गया है। प्रारंभिक वीडियो के अंदर मैं आपको सात प्रकार की इन मात्रक पद्धतियों के इनके भाग के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिनको एक बार आप अवश्य समझने के प्रयास कीजिए। एम के एस पद्धति है ना, ये सारी पद्धतियाँ हैं, उनमें से हमें ऐसे पद्धति के बारे में जानना है, ऐसे पद्धति क्या है और इसके बारे में कित कितने हैं, तो मूल रूप से सात हैं, है ना। सात मात्रकों के बारे में बात की जाती है। पहला होता है समय, दूसरा होता है द्रव्यमान, तीसरा होता है लंबाई, चौथा होता है हमारे पास में विद्युत धारा, पांचवा होता है ज्योति की तीव्रता, और छठा होता है उष्मागतिकी यानी कि ताप और पदार्थ की मात्रा। ये सातों के सातों पॉइंट है, इन पर हमको चर्चा करनी होती है। सबसे पहले बात करते हैं समय की। समय का सिंबल जो होता है, अगर हमें कहीं पर भी लिखना होता है तो अपन एस से लिखते हैं, लेकिन उसका समय क्या है, टी है, और उसको सेकंड कहा जाता है। टी का मात्रा क्या हो गया, इसका सेकंड हो गया। जबकि द्रव्यमान एम है, इसका सिंबल अगर देखा जाए तो केजी है, किलोग्राम के अंदर मापा जाता है। अपने को ध्यान होना चाहिए क्योंकि किलोग्राम इसका है, किलोग्राम को अपन किससे लिखेंगे, केजी से लिखेंगे। तो द्रव्यमान के लिए तो अपन एम यूज करते हैं, लेकिन मापन पद्धति, ऐसा ही मापन पद्धति के अंदर किलोग्राम लिखते हैं, और किलोग्राम लिखने के कारण अपन क्या लिखेंगे, केजी लिखेंगे। उसी प्रकार लंबाई, हमको पता है पदार्थ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, तो लंबाई, लंबाई के लिए हमारे पास में क्या होगा, एल शब्द यूज होगा, और लेकिन लंबाई को मापेंगे किसमें, ऐसे पद्धति के अंदर कौन सा होगा, तो मीटर, और मीटर को अपन किससे लिखते हैं, स्मॉल एम से लिखते हैं। विद्युत धारा, विद्युत धारा के लिए अपन क्या यूज करेंगे, आई, लेकिन विद्युत धारा को मापने के लिए यूज क्या करेंगे, एम्पियर। ध्यान देना एम्पियर, और एम्पियर के क्या लिए यूज क्या करेंगे अपन, ए यूज करेंगे, है ना। उसी प्रकार ज्योति तीव्रता है, और ज्योति तीव्रता के लिए अपन लिखेंगे आई वी, वी छोटा है हमारे पास में, और उसके बाद में क्या होगा, कैंडेला के अंदर इसका क्या होगा, मापन होगा, और कैंडेला को अपन कैसे लिखेंगे, सी डी के द्वारा लिखा जाएगा। इसी प्रकार हमारे पास में आता है उष्मागतिकी या टेम्परेचर, ताप, और ताप को अपन केल्विन में मापते हैं। ध्यान देना किसमें माप रहे हैं, केल्विन में, डिग्री सेंटीग्रेड में नहीं नाप रहे हैं, केल्विन में माप रहे हैं, और केल्विन को अपन के लिख रहे हैं। उसी प्रकार हमारे पास में आया पदार्थ की मात्रा, और पदार्थ की मात्रा को अपन एम से देखते हैं, है ना, और उसको अपन क्या कहते हैं, मोल। पदार्थ की मात्रा को अपन क्या कहते हैं, मोल, और मोल को अपन लिखते हैं एम ओ एल। ये सातों के सातों ऐसा ही मात्रक हैं जिनका उपयोग किसी भी पदार्थ के मापन में किया जाता है।
तो पहले हमें इन सातों पदार्थों के बारे में जानना होगा। दोस्तों, मेरा जो दूसरा वीडियो आएगा पार्ट टू वाला, उसमें समय के बारे में, लंबाई के, द्रव्यमान के बारे में, लंबाई के बारे में, विद्युत धारा के बारे में, ज्योति तीव्रता के बारे में, उष्मा गति के बारे में और पदार्थ की मात्रा के बारे में, क्यों इनका नाम, क्यों हमने इनको सेकंड कहा, सेकंड कैसे मान लिया, आखिरकार क्यों हमने किलोग्राम कहा, किलोग्राम हमने कैसे मान लिया और वो एक किलो किस क्यों बन गया और उसको हम आज सब जगह एक किलो के रूप में या दो किलो के रूप में या मानक स्टैंडर्ड मान कैसे निकाला। उसी प्रकार एम को अपन ने क्यों यहाँ मीटर के लिए यूज़ किया, क्या रीज़न था, क्या कारण था, उसके बारे में जानेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं आपको इस वीडियो को एक बार पुनः देखने की आवश्यकता है। पूरा शुरुआती दौर से जब आप इलेवेंथ क्लास में पहली बार साइंस लेके बैठे थे, वहाँ से मैं आपको पढ़ाना प्रारंभ कर रहा हूँ। केमिस्ट्री का प्रारंभिक हिस्सा वहीं से चला रहा हूँ। Lecture 2 में आपको मिलना है मुझसे, तब तक के लिए पुराने बायोलॉजी के सारे वीडियो आपको देखने होंगे। जय हिंद, जय भारत।